नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तेईस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये जॉब कर रही हैं, आगे के ज़िंदगी के विषय में जानना चाहती हैं, आगे ज़िंदगी पर ये कितना सक्सेस करेंगे इस विषय पर इनको जानना है, और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहराई और बड़ी स्पष्टता के साथ समझाने का भी प्रयास करेंगे। जो भी पॉजिटिविटी आपके हाथ पर होगी, जो भी नेगेटिविटी आपके हाथ पर होगी, सभी विषय पर विचार करेंगे और बहुत ही क्लैरिटी के साथ आपके भविष्य का विवरण भी देंगे कि आपके भविष्य में क्या कुछ होने की संभावनाएं हैं और आपको प्रेरित भी करने का प्रयास करेंगे। तो ये वीडियो उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है जिनके हाथ पर रेखाएं बहुत ज़्यादा हैं और वो कन्फ्यूजन्स में रहते हैं कि उनके हाथ पर ये रेखाएं तो इसका अर्थ क्या है। तो आज की वीडियो में ना इस बात को मैं समझाने का प्रयास करूंगा। तो सबसे पहले हम पॉजिटिव चीज़ की तरफ बात करेंगे। गजब की पॉजिटिविटी इनके हाथ पर अवस्थित है। ऐसी पॉजिटिविटी जिस भी व्यक्ति के हाथ पर हो, जिंदगी पर सफलता तय है, चमत्कारी फल आता है, क्योंकि रेयर इंडिकेशंस इनके हाथ पर अवस्थित है। इनके भाग्य रेखा पर star sign का मौजूदगी है और ये star sign जातक को बहुत ज़्यादा ही तरक्कीवान बनाता है, क्योंकि स्टार का अर्थ क्या होता है? स्टार का अर्थ होता है चमकने वाला कोई चीज़। तो जातक साइन करते हैं और भाग्य रेखा के बल को ये साइन इंक्रीज कराता है। तो जो भाग्य रेखा, जिसको हम धन रेखा भी कहते हैं, वो आपके ज़िंदगी पर धन को देता है, भाग्य को बढ़िया करता है। अगर उस पर स्टार बन जाए तो और ज़बरदस्त भाग्य हो जाएगा और धन और ज़्यादा आपकी ज़िंदगी पर आने की संभावनाएं बनेंगे। तो आइए देखते हैं वो स्टार कहाँ पर है। ये देखो, ये रही इनकी भाग्य रेखा जो कि बड़ी सटीक इनके हाथ पर दिख रही है। यहाँ पर से देख लो, कंप्लीटली बहुत ज़बरदस्त भाग्य रेखा इनके हाथ पर है और यहीं पर से बन रहा है एक स्टार। ये प्रॉपर स्टार है एक ज़बरदस्त, देखो यहाँ पर से गया। और अगर आप नोटिस करेंगे तो कुछ लोग बोलेंगे गुरुजी ये एक लाइन यहाँ पर आ गई, चलो इसको थोड़ा कंसिडर कम करते हैं, ये तो कंफर्म है। तो गजब का स्टार इनके हाथ पर एक से ज़्यादा है, इसको भी हम स्टार कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन जो सेकंड वाला ये ज़्यादा प्रभावी है, ये ज़्यादा प्रभावी दिख रहा है इनके हाथ पर। तो भाग्य रेखा पर स्टार, चंद्रमा से गया भाग्य रेखा, किस क्षेत्र में धन लाभ कराता है? कला साहित्य के क्षेत्र में धन लाभ कराता है। ब्यूटिशियन बन सकते हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट का कार्य कर सकते हैं, बड़े कंपनी का स्टैब्लिशमेंट कर सकते हैं, खाने पीने से जुड़ा हुआ कार्य कर सकते हैं, अचानक तरक्की के योग को बताता है।
घर से दूर की उन्नति को बताता है, इंडिया से बाहर के सेटलमेंट को बताता है, विदेशी धरती से धन लाभ को बताता है। स्पेशली भाग्य रेखा पर स्टार है तो धन आगमन की स्थिति को बताता है। जातक की जिंदगी पर पैसे के आगमन बड़ी अच्छी रहती है। इस चीज का ये परिचय हंड्रेड वन परसेंट कराता है। तो आगे देखो भाग्य रेखा बहुत शानदार है, यहाँ छत्तीस वर्ष तक, छत्तीस वर्ष के बाद भी बहुत जबरदस्त। तो ये तो थी भाग्य रेखा को लेके पॉजिटिविटी। उसके बाद नाना प्रकार की पॉजिटिविटी इनके हाथ पर अवस्थित है, लाइंस बहुत ज़्यादा हैं, तो चीज़ों को मैं दिखाने का प्रयास करता हूँ। उसके बाद देखा जाए तो एक बहुत ज़बरदस्त ये वाली जो है ना, ये एक प्रोग्रेस लाइन यहाँ पर आकर रुक गई। ये एक सूर्य रेखा का ब्रांच है जो कि यहाँ पर जा रहा है सीधे, एकदम सीधे जा रहा है, जो कि यहाँ पर से हल्का एक स्टार जैसी आकृति यहाँ भी दिख रही है और यहाँ पर से एक ट्रायंगल बना सूर्य रेखा के साथ, ये भी एक बढ़िया सूर्य रेखा है। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर से एक बढ़िया सा ट्रायंगल सा बना ये शनि पर्वत पर, और कुछ आपके सरकारी क्षेत्र से धनलाभ के योग को भी बताया, ये भी आपके भाग्य रेखा का ब्रांच है। यहाँ भी देखो भाग्य रेखा का ब्रांचेस है, तो भाग्य रेखा बड़ी सटीक अवस्था में इनके हथेली पर है। उसके बाद देखा जाए तो यहाँ पर से एक बहुत ज़बरदस्त इनकी मंगल रेखा, ये भी मंगल रेखा बड़ी कमाल है, कुछ ट्रायंगल जैसी आकृति है जो ये त्रिभुजनुमा आकृति इंडिकेट करती है जातक को धन लाभ। उसके बाद देखो तो ये भी बहुत ज़बरदस्त मंगल रेखा है, यहाँ से भी देख लो बहुत बढ़िया मंगल रेखा, ये देख लिया आपने। बाकी बृहस्पति पर एक बढ़िया ट्रायंगल है, मतलब अवस्थाएं जो इनके हथेली पर है ना वो बड़ी गजब की है, चमत्कारी हथेली है, चमत्कारी अवस्था के साथ। जुपिटर पर भी एक ट्रायंगल सी आकृति दिख गई मुझे। उसके बाद यहाँ से एक मरकरी लाइन और दिख गई आपके हाथ पर, जो कि बहुत कमाल है। उसके बाद देखा जाए तो ये बुध पर खड़ी लाइन से ये इंडिकेट करती है जातक की तेजी को। आगे देखा जाए तो यहाँ भी एक मरकरी लाइन बहुत ज़बरदस्त है इनके हाथ पर, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। और पॉजिटिविटी देखा जाए तो जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन कंटिन्यू बेसिस पर है, जो कि प्रगति के योग को लाइफ में बताते ही हैं। इस केस में जातक की ज़िंदगी पर तरक्की और प्रगति होती ही है। तो ये तो पॉजिटिविटी थी सिर्फ लाइंस के एवज में। उसके बाद प्लानिटरी कंडीशंस को हम देखते, थोड़ा एक और पॉजिटिविटी हम दिखाने का आपको प्रयास करते हैं। क्योंकि देखो इनके शुक्र पर ना एक बढ़िया ट्रायंगल यहाँ से दिखा, फिर आप अगर ठीक से फील करोगे तो यहाँ से भी ट्रायंगल है, मतलब ट्रायंगल की जो ना बहुत ही अच्छी अवस्था इनके शुक्र पर्वत पर अवस्थित है। और शुक्र पर्वत पर कुछ तो दिख रहा है मुझे एक फिश जैसा आकृति। अगर शुक्र पर्वत पर आपको किसी भी प्रकार से फिश मत्स्य जैसा आकृति दिख जाए तो शुक्र के बल को इंक्रीज करता है और साथ ही साथ जातक की ज़िंदगी पर तरक्की को बताता भी है। समझना मेरी बात, शुक्र पर्वत पर किसी भी प्रकार का आपको फिश दिख जाए तो जातक की ज़िंदगी पर ग्रोथ को इंडिकेट करता है, लग्जरी के लाइफ को बताता है, लग्जरियस ज़िंदगी को बताता है। तो ये चीज़ आपने देख लिया, समझ लिया, यहाँ पर से चीज़ें क्लियर हो गई। तो बहुत ही अद्भुत इंडिकेशन शुक्र पर फिश बनना, जातक लग्जरियस ज़िंदगी बताते हैं। कला साहित्य से जुड़ा हुआ कार्य करने के साथ साथ जातक ब्यूटिशियन का कार्य भी कर सकते हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट का कार्य कर सकते हैं, कपड़ों से जुड़ा हुआ कार्य कर सकते हैं, बुटीक से जुड़ा हुआ कार्य कर सकते हैं, गारमेंट से जुड़ा हुआ कार्य कर सकते हैं। इस कार्यों में इनको सफलता को ये अवस्था बताती जरूर है। तो इस केस में ज़िंदगी पर सफलता मिलेगी, इन कार्यों में सफलता मिलेगी अगर आप इस कार्य से ताल्लुकात रखते हैं तो।
चलिए जी, इसे आपने देख लिया, ये इनकी पॉजिटिविटी थी। बाकी प्लैनेट शुक्र बढ़िया है, मंगल दोनों बढ़िया है, ठीक ठाक है, सन मरकरी ठीक ठाक है, मतलब प्लैनेट्स बहुत ज़्यादा भी ओवर डेवलप्ड नहीं है और बहुत ख़राब भी नहीं है, मध्यम स्तरीय है। लाइंस बहुत ज़्यादा चमकदार है जो जातक के ज़िंदगी पर तरक्की को इंडिकेट करता है। अभी एक बहुत बड़ा चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको इस हाथ पर ना रेखाएं बहुत डार्क दिख रही होंगी, क्योंकि देखो कभी-कभी आपके बॉडी कलर से ना आपकी हाथ की रेखाएं होती हैं, तो हमें उस चीज़ को समझना है। एक व्यक्ति ने कमेंट किया था कि रेखाएं डार्क होने से अच्छा फल नहीं आता है, तो ऐसा कोई बहुत ज़रूरी नहीं है। अब किसी का बॉडी कलर बहुत फेयर नहीं है, जिस किसी का कॉम्प्लेक्शन बहुत ज़्यादा फेयर नहीं है, वो तो हाथ के कलर से पता चल जाता है। तो उनकी रेखाएं ऐसे ही होती हैं, उनकी रेखाएं गुलाबी नहीं हो सकती। हाँ, अब इसी रेखा में बहुत ज़्यादा मोटी हो, गाढ़ी हो, तो वो एक अलग बात है, लेकिन ये गाढ़ी रेखाएं नहीं हैं, ये क्लियर रेखाएं हैं, बहुत स्पष्ट रेखाएं हैं। तो आप ज़रूर कमेंट्स करिए, आपके कमेंट्स का मैं उत्तर ज़रूर करूंगा। मैं, मेरा यही कार्य ही है कि आपको सही राह दिखाना। तो किसी भी प्रकार से जब भी रेखाएं बहुत ज़्यादा डार्क हो, गाढ़ी हो, तभी उसका नेगेटिव इंपैक्ट आता है। अब इनका स्किन कलर थोड़ा सा डल होगा, इस हिसाब से इनके हाथ की रेखाओं का कलर है। तो ये रेखाएं बहुत सुंदर हैं, इन रेखाओं का बनावट बहुत सुंदर है, इस रेखाओं का स्ट्रेंथ बहुत ही अच्छा है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लाइट है इनके हाथ के कंपैरिजन से। अब, अब अपने हाथ के कंपैरिजन से आप किसी को नहीं देख सकते ना, इनका हाथ क्या कहता है, इनका कलर क्या कहता है हाथ का, उस हिसाब से इनकी रेखाओं का कलर जस्टिफाई किया जाएगा। तो इस बात को जरूर आप ध्यान में रखें। चलो जी, चीज़ आपने देख लिया, समझ लिया। अभी चलिए हम आगे किसी और विषय पर विचार करते हैं। तो ये तो थी इनकी पॉजिटिविटी। अभी थोड़ा नेगेटिव चीज़ पर हम विचार करना चाहेंगे, क्योंकि आपके हाथ पर अगर पॉजिटिविटी है तो नेगेटिविटी भी रहती है। तो नेगेटिविटी है इनके हाथ पर, थोड़ी मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है। डिस्टर्ब शुक्र जैसी आकृति है, शुक्र वलय जैसी आकृति है, ये जातक के फ्लक्चुएशंस को बताती है, मूड स्विंग को बताती है। ये तो कंफर्म आपके हथेली मुझे बता रही है। बाकी काफ़ी ज़्यादा भावुक हैं आप, ये भावुकता का परिचय कराती है। तो भावुकता में किसी भी प्रकार का निर्णय लेना आपके लिए तकलीफदेह साबित हो सकता है। तो किसी भी प्रकार का निर्णय भावुकता में आपको नहीं लेना है, कोशिश करना है स्ट्रांगली किसी भी प्रकार का निर्णय लेने के लिए। एकदम भावुक होकर निर्णय लेना आपके लिए बिल्कुल भी उचित साबित नहीं होगा। और ये जो आपकी एज चल रही है और जो शुक्र वाला डिस्टर्ब अवस्था में है, तो प्रॉब्लम्स आ सकती है अर्लियर रिलेशंस में। तो उस बात पर थोड़ा सा आप केयर ज़रूर करिएगा, सोच समझ के कोई भी अपने लाइफ के लिए निर्णय लीजिएगा आप। चूँकि आपकी बुध फिंगर भी छोटी है, तो ये कहीं ना कहीं जस्टिफाई कर ही रही है चीज़ों को कि जातक अपने प्रारंभिक समय में तीसवें वर्ष की आयु तक कोई ना कोई निर्णय ऐसे लेते हैं जो इनके लिए बिल्कुल सही साबित नहीं होते हैं। तो इस बात से थोड़ा सा आपको परहेज करना जरूर है। चलो जी, पहले नेगेटिविटी, दूसरी ना थोड़ी सी ना हेल्थ लाइन इनकी टूटी है जो कि बुध रेखा है, तो थोड़ी सी हल्की फुल्की स्वास्थ्य की प्रॉब्लम को बताती है। हालांकि इसका उपाय तो मैं आपको दे ही दूंगा। माइंड रेखा बहुत ज़्यादा बड़ी है, तो ओवर कॉन्फिडेंस में किसी भी प्रकार का निर्णय आपको नहीं लेना है। अगर आपने किसी भी प्रकार का निर्णय ओवर कॉन्फिडेंस में लिया तो ये भी आपके लिए उचित नहीं रहेगा। मतलब ओवर कॉन्फिडेंस का क्या कि मैं हूं तो मैं ठीक ही कह रही हूं, या फिर मैं ठीक ही कर रहा हूं, अगर लड़का की हथेली होती तो, लड़के की हथेली होती तो।
तो उन कार्यों से आपको परहेज करना है। कोशिश यही करना है कि अपने हिसाब से ज़्यादा ना चलें, समय के हिसाब से चलें। और एक बार ज़रूर से आप परामर्श ले लें या फिर अपने पिताजी, अपने माताजी जो आपके हितैषी हैं उनसे कि मैं क्या कर रही हूँ, मैं सही कर रही हूँ कि नहीं। उसके बाद देखा जाए कुछ धोखे के योग आपके हथेली पर बने हुए हैं, तो वही मैं कह रहा हूँ ना कि तीस वर्ष की आयु तक थोड़ा सा दिक्कत तो है आपके हथेली पर, तो इस बात को थोड़ा सा आपको केयर करके चलना है, थोड़ा नहीं बस ज़्यादा केयर करना है। और बाकी आपके दिमाग की शांति के लिए जो भी रेमेडीज़ है वो तो आपको यथाशीघ्र करना है। बाकी थोड़ा सा केयर करके ज़रूर चलना है कि मैं ठीक कर रही हूँ कि नहीं, ये बात आपके दिमाग में चलना चाहिए। चलो जी, चीज़ आपने देख लिया। बाकी कुछ राहु रेखा के संदर्भ में नेगेटिविटी, हालांकि बहुत ज़्यादा राहु रेखा इनके हाथ पर तो है नहीं, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स को तो ये इंडिकेट नहीं कर रही है, लेकिन राहु रेखा होने के बाद समस्याओं को तो ज़रूर बताती है। तो कुछ समस्याएं रहेंगी, वो तो मैं अभी आपके जीवन रेखा चीज़ों को क्लियर कर देता हूँ कि किस प्रकार की समस्याएं आपकी ज़िंदगी पर आ सकती हैं और किस प्रकार से आपको इसके लिए परहेज करना है, किस आयु में स्पेशली आपको परहेज करना है, कितने ड्यूरेशन की इसकी अवधि रहेगी जिसके संदर्भ में आपको पूरा केयर करके चलना है। चलो जी, ये चीज़ आपकी नेगेटिविटी आपने देख ली। थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के, मतलब पैसे थोड़े खर्च हो सकते हैं इनसे। अब हालांकि खर्च तो होना ही चाहिए, आप सही काम में खर्च करो, उसमें कोई बुराई नहीं है, थोड़े ही खर्च होंगे, ज़्यादा नहीं। तो ये चीज़ आपने देख लिया। चलो अभी इनके जीवन रेखा से हम चीज़ों को और क्लियर कर देते हैं। पहले इनके क्वेश्चंस पर चल लेते हैं थोड़ा सा। शादी की ज़िंदगी कैसी रहेगी, शादी कब के होने के आसार हैं? तो देखिए, शादी जो आपकी विवाह रेखा बता रही है वो थोड़ी लेट बता रही है, लेकिन बृहस्पति वैसे कोई गड़बड़ है नहीं, शुक्र भी ठीक ठाक है, चंद्रमा थोड़ा चपटा जरूर है, लेकिन जब बृहस्पति और शुक्र हाथ पर ठीक हो तो ये शादी की एज आपकी बत्तीस वर्ष के आसपास की थी, लेकिन थोड़ी पहले हो जाएगी, अट्ठाईस से तीस का मान के चल लो आप। तो ये तो हो गई शादी के बाद, शादी के बाद की ज़िंदगी, तो वो तो उस समय की बात है, क्योंकि थोड़ा फ्लक्चुएशंस आपके ज़िंदगी में अट्ठाईस वर्ष तक रहने वाला है। शादी के समय कुंडली मिलान करके शादी करें, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी माना जाएगा। थोड़ा दिमाग को अस्थिर रख के भी आपको शादी करने की आवश्यकता होगी। चलो जी, पहले क्वेश्चंस बाकी आगे करियर में ग्रोथ, विदेशी धरती से धन लाभ, तो वो तो डेफिनेट रूप से आपके लिए मुझे बता रही है कि ऐसे व्यक्ति विदेशी धरती से धन लाभ अवश्य करते, इस बात में कोई प्रकार का संदेह नहीं है। और संदेह क्यों रखना, संदेह दिख भी नहीं रहा मुझे। अभी इनके जीवन रेखा से इनकी वर्तमान स्थिति और साथ ही साथ इनके आने वाले स्थिति को हम क्लियर जरूर कर देते हैं। देखो, बचपन से आप समझदार रही हैं, प्रोग्रेस साइन हाथ पर रहा है, थोड़ी स्ट्रगल रहती है बचपन से, लेकिन फिर भी इंसान स्ट्रगल से पीछे नहीं भागता, मेहनत से पीछे नहीं भागता। ज़्यादा मेहनत करके अपनी ज़िंदगी पर एक अच्छा मुकाम हासिल ज़रूर से कर लेता है। डिग्री पूरे करने के योग थे आपके हथेली पर, कुछ ट्रायंगल जैसी आकृति थी, लेकिन कुछ डिस्ट्रैक्शंस के भी योग थे जो कि एक तकरीबन आपके 18 वर्ष के आसपास दिखे थे। एक तरक्की आपके इक्कीसवें साल के आसपास थी, जहां पर से जातक की ज़िंदगी पर यह तरक्की को बताती है।
एक बाईसवें वर्ष में कोई तकलीफ का योग आपके हथेली पर थे। फिर देखो तो एक आपके तेईसवें वर्ष से कुछ विपरीत परिस्थिति का योग बने हैं, मतलब लाइफ में कमाई ठीक ठाक होगी लेकिन ज़्यादा मेहनत आपको करना पड़ सकता है तेईसवें वर्ष की आयु से, ट्वेंटी थ्री ईयर्स की एज से। चलो जी चीज़ आपने देख लिया, ट्वेंटी थ्री के बाद जीवन रेखा ठीक है, एक दिक्कत आपके ट्वेंटी सेवन ईयर्स के आसपास तो है। मतलब स्ट्रगल देखो स्टार्टिंग फेज में ना जब ये लाइंस बन जाते तो स्ट्रगल रहता है, तो स्ट्रगल तो हर एक के ज़िंदगी पर रहता है, उसमें कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात थोड़ी है। लेकिन हाँ, थोड़ा सा अपने ऊपर आपको पेशेंस रखना है। सत्ताईसवें वर्ष में एक राहु रेखा है जो इंसान को थोड़ा तकलीफ दे सकता है, इंसान के तकलीफों का वजह बन सकता है। उनतीसवें वर्ष वर्ष में एक बहुत गजब की तरक्की, मतलब अंडर ट्वेंटी नाइन ईयर्स के बाद आपको ज़्यादा सोचना नहीं है। थर्टी ईयर्स में तरक्की, थर्टी टू में एक बहुत बड़ी यात्रा के योग, मे बी विदेश की अपॉर्चुनिटी आई आए आपकी ज़िंदगी में थर्टी थ्री के आसपास, थर्टी फोर में एक तरक्की, थर्टी सिक्स में एक तरक्की, थर्टी फाइव में एक दिक्कत। ज़्यादा राहु रेखा आपके हाथ पर नहीं है, लेकिन जिस जिस एज को मैं इंडिकेट कर रहा हूँ उस एज में थोड़ा संभलना। फोर्टी में एक तरक्की आपकी ज़िंदगी पर, फिर फोर्टी फाइव में बड़ी यात्रा, और फिर एक आपकी तकरीबन फोर्टी नाइन में बड़ी यात्रा, कुछ ट्रायंगल सब बढ़िया, फिफ्टी टू में बड़ी तरक्की, फिर ज़िंदगी ठीक है, सिक्सटी में एक बढ़िया तरक्की, सिक्सटी फोर में तरक्की, फिर आगे भी जीवन रेखा बढ़िया दिख रही है। सिक्सटी फोर के बाद भी सेवेंटी के आसपास भी एक तरक्की थी, उसके बाद भी कोई विशेष दिक्कत है नहीं। दो मुखी जीवन रेखा है, वैसे भी सेटलमेंट आपका होगा घर से दूर का। विदेशी दर्शित धन लाभ के अपॉर्चुनिटी आएंगे, तो बस उसको आपको ग्रैब करने के का कोशिश करते रहना है। तो जीवन रेखा वैसे कोई प्रॉब्लम्स है नहीं। और जो राहु रेखा है उसके स्ट्रेंथ को कम करने के लिए मंगल रेखा आपके हथेली पर अवस्थित है, जो राहु रेखा के स्ट्रेंथ को स्पेशली कम करने का पूरा ही कोशिश करेगा, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। चलिए जी, चीज़ आपने देख लिया, जान लिया, ये था इनका क्वेश्चंस, बाकी इनके पॉजिटिव और नेगेटिव अवस्थाएं। अभी इनके हथेली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। ये आ गया स्क्वायर पाम, मध्य में इसका सफलता को पाते हैं, लगभग लगभग प्लैनेट्स स्ट्रेंथ में है। तो राज्यों का हथेली तो है, मतलब ज़िंदगी कंफर्टेबल रहती है, लेकिन मेहनत भी लाइफ में करना पड़ता है, क्योंकि लाइफ में बहुत ज़्यादा भी गद्देदार नहीं है, तो इंसान मेहनत करके ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं, ये वाली बात है। चूँकि भाग्य रेखा बहुत शानदार है तो भाग्य का साथ जरूर मिलेगा, उतना फील नहीं होगा, लेकिन फिर भी शारीरिक श्रम करना पड़ता है। गुलाबी है ठीक ठाक तो धन को अट्रैक्ट करती है, पैसे की आगमन अच्छी रहती है। थंब बड़ा ज़बरदस्त है आपका, थोड़ी अंदर से हल्की फुल्की कमजोरी का योग है। यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी आपको ज़रूर से मिल जाएगी। आपकी इच्छा शक्ति बहुत ही अच्छी है, डिजायर्स की लाइन बहुत अच्छे है, इंसान बहुत महत्वाकांक्षी, ट्रायंगल यहाँ पर बहुत, ये स्क्वायर जैसा आकृति दिख रहा है मुझे, तो थंब पर स्क्वायर बन जाए, ट्रायंगल बन जाए, स्टार बन जाए, आपके महत्वाकांक्षी नेचर को बताता है। ज़्यादा बहुत ज़्यादा ही महत्वाकांक्षी होते हैं। इस थंब देखा जाए तो एक बहुत शानदार थंब है, बहुत जानदार थंब है, स्ट्रांग व्यक्तित्व का ये परिचय जरूर से करा रहा है।
समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे व्यक्ति, बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं, थोड़े इंट्रोवर्ट जरूर है, कभी कभार गुस्से में थोड़ी रूडनेस आ सकती है, तो उस पर थोड़ा सा आपको नियंत्रण करने की आवश्यकता है, क्योंकि ये आपके लिए ही थोड़ा तकलीफ दे रहेगा। ये छोटी ये बड़ी इंसान बहुत ज़्यादा हिम्मती, सैटर्न फिंगर लंबी है तो काफ़ी मेहनती है आप। टिंड कर रही है, धार्मिक आस्था तो है, सूर्य फिंगर और सैटर्न फिंगर का अटैचमेंट है, तो व्यक्ति नियमित रूप से ज़िंदगी को जिएंगे। फिंगर पे खड़ी लाइंस भी इंसान दिल के अच्छे हैं, लेकिन वही गुस्सा में थोड़ा सा ना इंसान थोड़ा सा परेशान ज़रूर फील करते हैं। बुध फिंगर छोटी है तो डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है, तो निर्णय को सोच समझ के लेने की आवश्यकता नहीं, तो ये आपके लिए थोड़ा तकलीफ दे अवस्था मानी जा सकती है। बाकी देखा जाए तो बहुत बढ़िया फिंगर स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छा है, किसी भी प्रकार के आप कार्य को करेंगी तो कोशिश यही रहेगा आपका कि उसको अंजाम तक जरूर पहुंचाए। आगे देखा जाए तो यहाँ पर से देख लो, ये थोड़े धोखे के योग आपके हथेली पर जरूर है। बाकी यहाँ पर से कुछ लाइन्स है तो ये इंडिकेट कर रही हैं, एक ट्रायंगल जैसा आकृति भी है। तो तीस साल के बाद की ज़िंदगी में सुधार। और वैसे बृहस्पति अच्छी है, समझदारी है, परोपकारी है, दूसरे के लिए करना चाहते हो, परिवार के लिए तो जरूर करेंगी आप, इसमें कोई संदेह नहीं है। समझदार है, दार्शनिक सोच है आपका, चीज़ों को बहुत गहराई के साथ समझती है और आगे करने, आगे बढ़ने का प्रयास भी करती है। बहुत बढ़िया आपका माइंड रेखा दिख रहा है, दिमाग की बहुत तेज़ है आप, नो डाउट। ये भी देख लो दो ब्रांचेस के साथ है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस में किसी भी प्रकार का निर्णय आपको नहीं लेना है। हृदय रेखा काफ़ी अच्छी है, थोड़े इमोशंस के योग जरूर है, इमोशनल हैं आप। आगे की हृदय रेखा भी बड़ी शानदार है, विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाले, इसमें बिल्कुल भी डाउट नहीं है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त है, नो डाउट। यहाँ से दबाव है, व्यक्ति मेहनती जरूर होते हैं। भाग्य रेखा का साथ जिंदगी के लास्ट तक है। कुछ सरकारी क्षेत्र से धनलाभ का योग भी है, वो आपकी इच्छा पर निर्भर करता है। ये भी एक देखो भाग्य रेखा बढ़िया है, कुछ ट्रायंगल्स के साथ है, जो कि आपके पचपनवें वर्ष के बाद मेजर चेंज जिंदगी पर बताता है। विदेशी धरती से धनलाभ को भी ये इंडिकेट कर रहा है, चूंकि एक ब्रांचेस इधर भी हैं। थोड़े डिस्टर्ब शुक्र वाले आपके हाथ पर जरूर है, जो मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करती है। कभी कभार आपका माइंड फ्लक्चुएट कर सकता है कि ये करूं या वो करूं, इस, इस प्रकार की दुविधा में रह सकती हैं आप। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया है, इंसान काफ़ी समझदार प्रवृत्ति के हैं, समझदारी से अपनी ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का कोशिश करते हैं और आगे बढ़ भी जाते हैं। पैतृक संपत्ति का बढ़िया साथ ये सूर्य रेखा बता रही है। यहाँ भी देख लो एक बढ़िया ट्रायंगल है जो पैंतालीस वर्ष के बाद धन लाभ को इंडिकेट कर रही है। आगे की सूर्य रेखा भी जबरदस्त है, कुछ स्क्वायर यहाँ से भी बने हैं छत्तीसवें वर्ष की आयु के बाद से भी। थोड़े बहुत इरिटेशन से वो नॉर्मल है, बाकी आगे की भाग्य रेखा भी बड़ी शानदार है। तो छत्तीस के बाद मेजर चेंज आपके ज़िंदगी पर, थोड़े डिस्ट्रैक्शंस के योग तो इसको मैं मानूंगा, इंसान कभी कभार थोड़ा डेविएटेड फील कर सकते हैं, डाइवर्टेड फील कर सकते हैं, ये थोड़े डिस्ट्रैक्शंस के योग ये भी है। बाकी ये एक मंगल रेखा है जो कि कहीं ना कहीं आपके ज़िंदगी पर प्रॉपर्टी के सुख को बताता है। बुद्ध पे कई लाइन से इंसान बहुत तेज़ है, एक ट्रायंगल यहाँ भी दिख रहा है, तो इंसान अपने बुद्धि से अपने ज़िंदगी पर आगे बढ़ेंगे, अपने भविष्य को अपने बुद्धि से बनाने का कोशिश करेंगे ये लोग। सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का कोशिश करते हैं, दिमाग बहुत तेज़ है और दिमाग लगा के ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर आगे बढ़ भी जाते हैं। बढ़िया चंद्रमा ये मंगल है आपका, थोड़े धोखे के योग इन, इन हथेली पर जरूर अवस्थित है, जातक को थोड़ा धोखा ज़िंदगी पर मिल सकता है। बाकी ये सब ब्रांचेस जो ना, ये एक बुद्ध रेखा के ब्रांचेस है जो कि अच्छे माने जाएंगे आपके हथेली पर। ये भी देखो बुद्ध रेखा के ब्रांचेस है, थोड़े धोखे के योग जरूर थे।
तो यहाँ पर से मैंने देख लिया, मंगल बढ़िया है तो पराक्रमी है, इसमें बिल्कुल डाउट नहीं है। आगे देखा जाए तो चंद्रमा बहुत अच्छा नहीं मानूँगा, लेकिन स्क्वायर जैसी आकृति दिख रही है। चंद्रमा वैसे कोई बहुत गड़बड़ भी नहीं है, मध्यम स्तरीय है, थोड़ी यात्रा के योग ज़िंदगी पर ज़रूर है। लाइफ में ये सब यात्राओं को बताती हैं, ये जितनी लाइन्स है ना, ये सारी यात्राओं को बताती है। भाग्य रेखा चंद्र से शुरू है, शुरू हुई है, आर्टिस्टिक क्वालिटी को बताती है। स्टार के साथ है, यहाँ भी देख लो, यहाँ भी देख लो, स्टार है। तो जातक की ज़िंदगी पर बेनिफिट आगे की भी भाग्य रेखा बहुत शानदार है। और ये भी एक बुद्ध रेखा का ब्रांच है, थोड़ी मनी ट्रायंगल बना रही है ये वाली, जो कि धन लाभ को इंडिकेट कर रही है। ये सब आपकी प्रोग्रेस लाइन है। नो डाउट आगे छत्तीस के बाद भी भाग्य रेखा बहुत शानदार। फिर देखा जाए केतु पर्वत पर, यहाँ पर से कुछ तो दिख रहा है मुझे। ये अगर देखा जाए एक फिशनुमा आकृति यहाँ पर से, कुछ एक ट्राइंगल जैसे यहाँ पर से, ये भी एक त्रिभुज जैसी आकृति है जो कि धन लाभ को बताती है। जीवन रेखा बहुत बढ़िया, आयु दीर्घायु, मंगल रेखा बहुत कमाल है, एक से ज़्यादा है। तो टेंशन की लाइन हथेली पर ज़रूर थे, इंसान थोड़ा सोचते ज़रूर हैं, बट मंगल पर ट्राइंगल्स है, स्क्वायर्स हैं, तो प्रॉपर्टी के योग को बताता है, पराक्रमी भी हैं, आपके लग्जरी सुख के लाइन्स भी हैं, मनी मैनेजमेंट में प्रबल है, एक फिश जैसी आकृति है, लग्जरी का सुख मिलेगा, शादी के बाद भागुदे हो गए, ट्राइंगल जैसी आकृति है, ये भी जातक की ज़िंदगी पर सुधार को बताता है, लेकिन प्रारंभिक समय में स्ट्रांग लाइन्स है, ये थोड़े स्ट्रेस को भी बता रहा है। तो इसलिए मैंने कहा कि प्रॉपर सही तरीके से शादी विवाह के समय आपको डायग्नोसिस करके शादी करना चाहिए और आगे अभी किसी भी चक्कर में नहीं पड़ना है। शुक्र पर एक स्टार जैसी आकृति भी है जो कि लग्जरी सुख का परिचय करा रही है प्रॉपर रूप से, तो जातक को लग्जरी सुख जिंदगी पर जरूर मिलता है, इसमें बिल्कुल संदेह नहीं है। शुक्र बढ़िया है तो जिंदगी अच्छी ही रहती है। ये सारे मनी मैनेजमेंट के लाइन्स है। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।